चेह महीने से नताशा और हारदिक पांड्या के बीच चल रही है अन्बन जल्दी होगा तलाक हारदिक और नताशा के तलाँ के ख़वरों के बीच अब एक नई रिपोर्ट में दावा किया गया है कि दोनों के रिस्ते पिछले चेह महीने से खराब चल रहे हैं पीते कई दिनों से क्रिकेटर हारदिक पांडिया और एक्ट्रेस नतासा के तलाग की खबरेश सुर्खियों में बनी हुई है। हलाकि इस मामले में अब तक दोनों की और से कोई बयान नहीं आया है। लेकिन एक के बाद एक कई तरह की मीडिया रिपोर्ट्स तलाग को बढ़ावा दे रही है। इसी बीच अब एक और नई रिपोर्ट्स सामने आई हैं जिसमें दावा किया गया है कि हारदिक और नतासा के बीच बीते 6 महीने से खटपट चल रही है। दोनों की साधी में काफी समय से तनाव बना हुआ है। माना जा रहा है कि इसको देखते हुए यह स्टार कपल तलाग ले सकता है। अब बामिर टाइम्स ने एक सूत्र के हवाले से कहा है कि पिछले 6 महीनों से उनकी साधी में तनाव चल रहा है। इस कपल के अलग होने की संभावना है। साथ ही यह खबरे भी आ रही है कि इस बात में कोई सच्चाई नहीं है। इसमें प्यार अभियान होने की जूटी खबरे भी सावित हो सकती है। हार्दिक और नतासा के तलाग की अफ़मा है। नतासा के उस एक्षन से उड़ी थी जब उन्होंने अपने इस्टाग्राम नाम से पांड्या सरनेम हटा दिया था। इसके बाद एक Reddit यूजर ने दावा करते हुए कहा था कि IPL 2024 के दोरान भी नतासा हार्दिक और मुंबई इंडियन्स को चियर करने नहीं पहुची। यूजर ने यह भी कहा कि हार्दिक और नतासा एक दूसरे के साथ सोसल मेडिया पर तस्वीरे भी अपडेट नहीं कर रहे हैं। Reddit यूजर ने यह भी माना कि 4 मार्च को नतासा के जन्म दिन पर हार्दिक ने कोई पोस्ट नहीं किया था। वही नतासा ने हार्दिक संग अपनी सभी तस्वीरों को इस्टाग्राम से डिलीट कर दिया था। दोनों कई स्टोरी भी पोस्ट कर रहे हैं जबकि कुनाल और पंखुडी अभी वे उनकी पोस्ट पर कमेंट करते हैं। उन दोनों के बीच निश्चित रूप से कुछ गड़बड है। नतासा और हार्दिक ने कुछ समय की डेटिंग के बाद जनवरी 2020 में सगाई कर ली थी। इसके बाद जल्द ही लागडाउन के दवरान इस कपल ने साधी कर ली। मई 2020 में दोनों की साधी बेहत साधारण और गुपचुक तरीके से की गई थी। सगाई के लगभग 6 महीने और साधी के लगभग 1 महीने बाद ही नतासा और हार्दिक बेटे के माता पिता बन गये थे। उनके बेटे का नाम अगत्स है। सगाई और साधी के दवरान नतासा प्रेगनेंट थी। तो इस तरह से देखा जाए तो यह खबर बिल्कुल चौकाने वाली है कि साधी से पहले मा बनी नतासा हार्दिक के साथ कितने प्रेम में रही होंगी। और इतनी जल्दी ही दोनों ने अपने रिष्टे को विराम देना समझा जो समझ से परे है। इसलिए हो सकता है कि यह एक PR स्टंट हो और इस न्यूज के पीछे कोई सच्चाई ना हो।